आप ये मान के चलो कि कैनेडियन इकोनॉमी, उनकी जो हालत है, अगर ये स्टूडेंट्स नहीं मिलते तो मैं बताता हूँ दो ही साल में आधे से ज्यादा उनके एजुकेशन कैंपसेस शट डाउन हो जाएंगे।
ये जो खालिस्तानी मूवमेंट को इतना ओपनली कैनेडियन गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, वो क्यों कर रही है?
जैसे मैक्सिको को बताया गया कि आप brics में एप्लीकेशन नहीं देंगे तो उनको विड्रॉ करना पड़ा। तो मैक्सिको और Canada जो है उनका स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी नहीं है डिसीजन मेकिंग का। जैसे भारत को बालिका वधू करना पड़ा, बिल्कुल वैसे यूरोप को बालिका वधू करना पड़ेगा। So Indian women were the richest business tycoons on earth before invaders came in.
नमस्कार अंकित जी, फिर से एक बार वेदनम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्ते।
अभी अंकित जी, हमारे लास्ट पॉडकास्ट के बाद आपको पता है Canada के साथ हमारे रिलेशन क्या हो रहा है। हमें बहुत सारे सवाल आए कि आप अंकित जी से पूछिए कि ये जो Canada और India के रिलेशन बिगड़ रहे हैं, आप उसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, Canada का जिस प्रकार का रवैया रहा, जिस प्रकार का अनडिप्लोमेटिक बिहेवियर था कि जो जस्टिन ट्रूडो है और उनके फॉरेन मिनिस्टर मेलेनी जोली जिस प्रकार से पार्लियामेंट में जाके ओपनली एलिगेशंस लगाना शुरू कर दिए, that was the starting point.
True true.
ठीक है, तो मुझे लगता है कि उनको शायद डिप्लोमेसी बिल्कुल समझ नहीं आती, या तो फिर बहुत ही चाइल्डिश हरकत थी फॉर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स।
या कोई उनसे बुलवा रहा है?
हो सकता है बाहर से कुछ एलिमेंट्स का इन्फ्लुएंस है, जो मैं बताता हूँ कि एफटीए साबोटाज करना है, क्योंकि यूके के साथ भी ये पूरा एपिसोड वैसे ही हुआ है एफटीए साबोटाज करने के लिए, तो ये भी है।
हम्म
बट मुझे लगता है कि थोड़ा विजडम उन्होंने दिखाना चाहिए था इस प्रकार का अनडिप्लोमेटिक बिहेवियर। और क्योंकि डिप्लोमेसी में कम्युनिकेशन चैनल्स प्रोटोकॉल्स ओपन होते हैं जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर कोई कंसर्न रियल था तो।
राइट, हम्म
जब आप एविडेंस कुछ रख नहीं पा रहे पब्लिक में एलिगेशन करने के बाद, फाइव आईज में से कोई खड़ा नहीं रहा आपके साथ, तो आपको सोचना चाहिए था।
ट्रू। <laughs>
और अब आप सबको डायल कर रहे हो फोन, आपको भी आया होगा। तो जस्टिन ट्रूडो जो है अब पता नहीं कहाँ कहाँ फोन घुमा रहे हैं। टोटल मुझे लगता है बहुत वेस्ट है ये पूरी एक्सरसाइज।
हम्म
और जब आपको ऑफिशियली बता दिया गया है कि भारत छोड़ के आप जाएं, उसके बाद भी आप ओवर स्टे करोगे, तो मुझे लगता है कि ये जो एपिसोड है इसमें एक और इंसिडेंट कभी भी ऐड हो सकता है।
हम्म अच्छा,
तो अगर कुछ हरकतें पाई गई जहाँ पे इंटरनल इंटरफियरेंस दिखा गया हमारे डोमेस्टिक अफेयर्स में, तो अब तो कोई डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी नहीं है।
हम्म। ट्रू।
वो जो यहाँ पे रुके हुए हैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो फिर आप एक्शन झेलें। अगर हमारे डिप्लोमेट्स की सिक्योरिटी पे वहाँ प्रॉब्लम हुआ Canada में, तो फिर यहाँ पे डिप्लोमेट्स हैं आपके जो विदाउट डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी बैठे हैं, ठीक है।
हम्म। ट्रू।
तो एस्केलेशन फिर वहाँ पे स्पीड से होगा, एक भी गलती अगर होती है तो।
ये जो सिचुएशन हो रही है India और Canada के बीच, उससे नॉर्मल लोगों में बहुत सारे सवाल हैं। सबसे पहला कि हमारे जो स्टूडेंट्स वहां पे हैं और जो स्टूडेंट्स वहां पे जाने के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या जो अपने वीजा की राह देख रहे हैं, वो घबराए हुए हैं, उनके लिए आपकी क्या सलाह रहेगी?
हम्म। देखिए, हमारे जो भारतीय स्टूडेंट्स हैं, जिस प्रकार की इंडियन पेरेंटिंग से ग्रूम होके सेविंग्स वाली हैबिट से लेके करियर एस्टैब्लिश करने वाली जो एंशिएंट विजडम का जो लास्ट ट्रेस कुछ बच गया है फॉर्चुनेटली, जिसकी वजह से सारे एनआरआईज वर्ल्ड वाइड इतना अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं because of that stable family unit support, right.
हम्म। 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 True, true.
तो मुझे लगता है कि अगर हमारा इतना कीमती ह्यूमन रिसोर्स अगर कुछ कंट्रीज को जाना भी है तो वो स्ट्रेटेजिकली हमारे साथ पार्टनरशिप में हो, वैसी कंट्रीज के पास ही जाना चाहिए, जिसका मैंने जिक्र किया कि रशिया के साथ उस डायरेक्शन में अब डील्स होंगी।
हम्म। हम्म। ठीक है।
तो मिडल ईस्ट भी है जो आ, मुझे लगता है कि आफ्टर पीओके सॉल्यूशन बहुत सारे आ, पाकिस्तानी ह्यूमन रिसोर्स वहाँ से एग्जिट हो सकते हैं।
<laughs>
तो मुझे लगता है कि हमें सिलेक्ट कर लेना चाहिए कि कौन हमारे साथ खड़ा रहता है मुश्किल वक्त में और कौन हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं।
हम्म।
तो अगर हमारा ह्यूमन रिसोर्स जाना है तो वही कंट्रीज़ में जाएं और उनको जिस प्रकार की सुविधा और फैसिलिटी मिलनी चाहिए bare minimum, right, equal to the citizens, वो मिलनी चाहिए। तो कैनेडियन, जब तक सवाल स्टूडेंट्स का है तो मुझे नहीं लगता कि फाइनेंशियल रीसेट के बाद कोई फाइनेंशियल सेंस बनेगा बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज में जाके वर्क करने को, क्योंकि by the end of the decade मुझे लगता है कि पासपोर्ट, वीज़ा, वर्क एक्सपीरियंस और यूनिवर्सिटी के रैंकिंग सबके सब फ्लिप हो चुके होंगे, ठीक।
हम्म। ठीक है।
तो लॉन्ग टर्म तो मुझे नहीं समझ आती कि कोई क्यों वहाँ फोर्टी फिफ्टी लैक्स की फीस भर के जाना चाहेगा। मतलब जब वो जब तक वो बाहर निकलेगा तब तक world बहुत चेंज हो चुका होगा। This is my concern. तो जो ये इतने बड़ी लोन्स लेके जा रहे हैं, आ, कुछ कुछ पेरेंट्स की तो पूरी लाइफ की सेविंग्स इस्तेमाल करके, मुझे हाँ मुझे लगता है कि Financially it will be a problem.
ट्रू, ट्रू। अपने खेत बेच रहे हैं। Economically आप Canada को किस तरह से देखते हो?
देखिए, यूके, यूएस, यूके, Canada और ऑस्ट्रेलिया, ये तीनों जो हैं इनका education sector largely Indian students की सप्लाईज के ऊपर, क्योंकि वहाँ जो लोकल स्टूडेंट्स हैं उनका फंडिंग हमारी फीस की फंडिंग से उनका एजुकेशन का फीस निकलता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। ट्रू, ट्रू।
तो आ, क्योंकि अब हमारा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट ऑस्ट्रेलिया के साथ फाइनल हो गया है, वो भी ऑस्ट्रेलिया के साथ क्रिकेट मैच थी तब, तो अब यूके के साथ क्रिकेट मैच है और ऋषि सुनक आ रहे हैं, तो तब तब यूके वाला एफटीए शायद हो जाए।
हम्म। <laughs> हो सकता है, तब भी हो सकता है।
तो क्योंकि ये दोनों कॉम्पिटिटर्स हैं कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ के साथ, तो अगर तो उस लेवल का स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बढ़ रहा है यूके और ऑस्ट्रेलिया के साथ, तो फिर प्राइमरीली हम उनको प्रेफरेंस देंगे उनकी यूनिवर्सिटीज़ को।
हम्म। हम्म। ट्रू।
अब आप ये मान के चलो कि कैनेडियन इकोनॉमी, उनकी जो हालत है, अगर ये स्टूडेंट्स नहीं मिलते तो मैं बताता हूँ दो ही साल में आधे से ज़्यादा उनके एजुकेशन कैंपसेस शट डाउन हो जाएंगे।
हम्म। ओके।
ना सिर्फ ये, यही स्टूडेंट्स की जो सप्लाईज है उनके इकोनॉमी में ह्यूमन रिसोर्स के तौर पे वर्क करते हैं। ना सिर्फ ये, जो पूरा उनका रियल एस्टेट है जिसमें बहुत ज़्यादा होल्डिंग चाइनीज़ का है, लेकिन रेंटल्स पे इंडियन स्टूडेंट्स रहते हैं या इंडियन ह्यूमन रिसोर्स रहते हैं, ठीक है, तो रियल एस्टेट में भी फिर गिरावट आएगी और बहुत सारी उनकी गीग इकोनॉमी जो इंडियन स्टूडेंट्स के ऊपर बेस्ड है उसमें भी प्रॉब्लम हो सकता है।
ओके। हम्म। इसी इसी आपके एक्सप्लेनेशन से एक और सवाल लोगों में आता है। हम अब मुझे कुछ इंटेलेक्चुअल लोगों ने ये बताया कि Canada के बहुत सारा इन्वेस्टमेंट India में है, अगर ये ज़्यादा प्रॉब्लम एस्केलेट होता है तो शायद वो अपना इन्वेस्टमेंट खींच ले या हमें कुछ दिक्कत हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो क्या सिर्फ हमें ही दिक्कत हो सकती है या उनको भी हो सकती है?
देखिए, अगर फॉरेन कंट्रीज से इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो प्योरली इसलिए आ रहा है क्योंकि रिटर्न्स मिल रहा है।
ट्रू।
इनफैक्ट मेरा एक बार बात चल रहा था किसी कैनेडियन से, तो बता रहे थे कि डिफरेंट डिफरेंट जो इन्वेस्टमेंट के प्रोडक्ट्स होते हैं उन्होंने सबको चेक किया, पता चलता है कि कोई माइनस टू का रिटर्न दे रहा है, है?
हम्म। <laughs>
कोई माइनस टेन का रिटर्न दे रहा है। तो इमर्जिंग मार्केट और भारत वाले फंड्स ही हैं जो पॉजिटिव रिटर्न्स देते हैं।
ट्रू।
तो अगर ये इन्वेस्टमेंट्स को लगता है यहाँ से जाना है तो they are most welcome, they can go, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत सारी फंडिंग आने वाली है, फंडिंग का कोई इशू नहीं है भारत की इकोनॉमी को।
हम्म।
जहाँ तक सवाल कैनेडियन इकोनॉमी का है तो उनका सोशलिस्ट बेनिफिट्स का फंडिंग इतना ज़्यादा बढ़ गया है एलजीबीटीक्यू और वोकिस्ट आइडियाज़ को सपोर्ट करने में। अभी मैं देख रहा था अक्टूबर इसी मंथ में 20 तारीख को एक रेफ्यूजी का प्रोग्राम चल रहा है जहाँ पे आपको बताना है कि आप कौन सी कंट्री के विक्टिम हो।
<laughs>
तो आर्टिफिशियल विक्टिम्स क्रिएट होते हैं,
जितने आए आने दो।
आर्टिफिशियल विक्टिम्स क्रिएट होते हैं कैनेडियन बेनिफिट्स लेने के लिए, और वो सोशलिस्ट और वोकिस्ट बेनिफिट्स उस हद तक बढ़ गए हैं जहां पे एक मैंने सुना seventy five thousand dollars for gender related some program per person.
हम्म हम्म Oh my God.
ठीक है, तो ये वोकिस्ट फंडिंग इतनी बढ़ गई है कि जो वेल्थ क्रिएटर्स हैं, जो एक्चुअली वर्क करते हैं इकोनॉमी चलाने के लिए, उनके ऊपर क्रूअल टैक्सेशन आ चुका है, क्योंकि कहीं से तो ये फंड करना है ये सब।
हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ
तो जो जो सिग्नल्स मुझे दिख रहे हैं, कुछ जो उनका मेरिट है, जो वर्क करता है, वेल्थ जनरेट करता है, वो लोग बोलते हैं कि हमको प्रमोशन भी नहीं चाहिए, आ, इतना डीमोरलाइज हो चुके हैं हैवी टैक्सेशन से, बोलते हैं कि प्रमोशन लेंगे तो फिर ज़्यादा टेन टाइम्स रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी और जो अमाउंट बढ़ेगी उस पर तो इतना बड़ा टैक्सेशन, उससे अच्छा बैठे रहो, उससे अच्छा बैठे रहो।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट ले जाएगी, सही बात है।
सो, इतना वेल्थ, मतलब इतना कम्युनिस्ट हो चुका है। और आप देखते हैं कि ट्रकर्स के जिस तरह से प्रोटेस्ट में बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए गए थे, तो अभी तो पता चल रहा है कि कुछ सोशल मीडिया को पूरा बैन किया जा रहा है।
यस,
तो ये ऑलमोस्ट हिटलर काइंड ऑफ <laughs> पता नहीं क्या चल रहा है उस कंट्री में। तो और गन वायलेंस से लेके कुछ कुछ एरियाज हैं जहाँ पे ऑटो थेफ्ट का तो पूरा बिजनेस चलता है।
क्या बात कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, जिसमें कार स्टील करके अफ्रीका तक शिप होती है, कैनेडियंस की कार <laughs> चोरी होके। तो एक पूरा सा भट्टा बैठ गया उस इकोनॉमी का। और जो मुझे समझ में आती है कि जिस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन भारतीय स्टूडेंट्स के साथ वहाँ होता है, इनफैक्ट अगर आप किसी कंपनीज की, कैनेडियन कंपनीज की डाइवर्सिटी की एड्स देखोगे तो उसमें आपको एक टर्बन वाला दिखेगा, एक हिजाब वाली लेडी दिखेगी, एक जिंजर दिखेगा, एक अफ्रीकन दिखेगा, ब्लैक वाइट दिखेगा, लेकिन बाकी भारतीय कोई डाइवर्सिटी में नहीं आते।
हाँ। हम्म <laughs>
तो जॉब में भी पूरा डिस्क्रिमिनेशन होता है। फेस पे तो सब हाँ हाँ अच्छा अच्छा बात करेंगे, लेकिन कोई बेनिफिट लेने की बात आई या जॉब एप्लीकेशन की बात आई तो Muslim will prefer a Muslim, Chinese will prefer a Chinese, ठीक है। तो वहाँ मुझे नहीं इस प्रकार के डिस्क्रिमिनेशन, और इनफैक्ट अभी जो डेटा आ रहा है एवरी मंथ बोलते हैं तीन चार डेड बॉडीज आ रही हैं भारत, तो किस प्रकार का गन वायलेंस और
हमारे मंदिरों पर भी अटैक हो रहा है।
मंदिरों पे अटैक्स है, तो मुझे नहीं लगता कि ये इकोनॉमी का कुछ सुधार होना है।
अंकित जी, आपने पॉलिसी की बात की, Canada स्पेसिफिक की।
ये जो खालिस्तानी मूवमेंट को इतना ओपनली कैनेडियन गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, वो क्यों कर रही है? उनको भी पता है कि इससे हमारे रिलेशन India से ठीक नहीं होंगे, तो उस पर आपका क्या टेक है? उनका पॉलिसी इस तरह से क्यों है?
देखिए, एक तो वोट बैंक वाला मैटर है और दूसरा ये है कि जस्टिन ट्रूडो की पार्टी जानती है कि जो भी अगर तो मुझे तो नहीं लगता वापस आ पाएंगे, लेकिन उन्हें लगता है कि अगर अलायंस गवर्नमेंट बननी है तो बाकी के पार्टीज को जो ये खालिस्तानी वोट बैंक वाला सपोर्ट है उसके साथ जॉइंटली कुछ बन सकता है।
ओके। हम्म। हम्म।
This is, ये उनका कैलकुलेशन है जो फेल होने वाला है।
ठीक है।
Does I don't think it will work, but this is what the thinking is. दूसरा मुझे लगता है कि क्योंकि 40-50 साल से वेस्टर्न कलेक्टिव की ये डिप्लोमेसी रही है कि वर्ल्ड वाइड पॉलिटिकल और इकोनॉमिक क्रिमिनल्स को पहले इकट्ठा करो, नवाज शरीफ हो चाहे विजय माल्या हो, नीरव मोदी हो। मुझे लगता है कि एफटीए साइन होने के बाद कुछ ब्रह्म ज्ञान ऋषि सुनक को हो जाए और टाइम पे हमें मिल जाए जो हमें चाहिए, तो दैट विल बी गुड।
<laughs>
तो ये जो पूरी डिप्लोमेसी रही कि बार्गेनिंग चिप के तौर पे हम क्रिमिनल्स इकट्ठा करेंगे, फिर उस हिसाब से डिप्लोमेसी करेंगे, geopolitics करेंगे, तो बहुत ही शॉर्ट साइटेड व्यू है डिप्लोमेसी का जो वो रिलाई करते आए हैं अभी तक।
हम्म। हम्म। हम्म।
I think that is going to fail, क्योंकि जब आप क्रिमिनल्स इकट्ठा करते हो तो आप उनके साथ उनकी आइडियोलॉजी भी एंटर करती है आपकी कंट्री में।
हम्म।
अभी जो हम देख रहे हैं कि हमास के सपोर्ट में फ्रांस, यूके, जर्मनी, हर जगह कितना केओस स्ट्रीट पे हो चुका बैन करने के बावजूद, ठीक नहीं चलता है गवर्नमेंट या पुलिस का कुछ भी।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। हाँ, इस पर तो मेरा एक स्पेसिफिक, मैं आपको कंटिन्यू करने दूंगा, पर इस पर मेरा एक क्वेश्चन है, आप ये बताएंगे उसके बाद।
हाँ जी, आ, तो कमिंग बैक टू Canada, तो एक तो वोट बैंक का एंगल है और दूसरा एंगल ये है कि आ, वो जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साबोटाज करनी है, बिकॉज Canada जो है वो यूएस के स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आता है, तो आपका एज अ नेशन प्रोग्रेस बहुत डिपेंडेंट करता है कि आपके नेबर्स कैसे हैं और कितना पीसफुल है।
हम्म। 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 हम्म।
तो बिल्कुल जैसे मैक्सिको को बताया गया कि आप brics में एप्लीकेशन नहीं देंगे तो उनको विड्रॉ करना पड़ा।
ट्रू।
तो मैक्सिको और Canada जो है वो उनका स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी नहीं है डिसीजन मेकिंग का। तो
सो समवन एल्स उनको कंट्रोल कर रहा है,
पहले से ऐसा रहा है, बट अभी और भी बढ़ेगा क्योंकि ग्लोबल पॉलिसिंग का रोल श्रिंक हो रहा है उनका, तो और भी ज़्यादा इनसिक्योरिटी है।
ठीक है। आपने जो पूरा समझा है इसमें एक तो आपने जैसे कहा कि फ्रांस, यूरोपियन दूसरे कंट्रीज, ऑस्ट्रेलिया, हर जगह पे पैलेस्टाइन के लिए आउट ऑफ कंट्रोल सपोर्ट आ रहा है, तो क्या ये सपोर्ट पैलेस्टाइन के लिए है या किसी और
हाँ, देखिए जैसे ये तो ग्लोबल फिनोमिना है जिहाद का,
तो लोगों को ये समझना पड़ेगा, हर कंट्री को ये समझना पड़ेगा कि जो आज इजराइल के साथ हुआ है कल उनके साथ भी हो सकता है।
एवरी कंट्री। जी बिल्कुल, ये, ये सिंबलिज्म है शो ऑफ स्ट्रेंथ का कि स्ट्रीट पावर हमारी ग्लोबल है।
हम्म हम्म
We have a global street power, government चाहे किसी की भी हो।
hmm सही बात है।
तो that is what the signal is.
<laughs>
अब क्योंकि आपने इतने इलीगल्स लिए हैं अपनी कंट्रीज में, तो क्रूजेड्स होने हैं आपके, और मुझे नहीं लगता कोई रोक पाएगा।
हम्म हम्म
मुझे अल्टीमेटली जो दिखाई देता है, आ, जैसे भारत को बालिका वधू करना पड़ा, बिल्कुल वैसे यूरोप को बालिका वधू करना पड़ेगा अगर
हम्म पर वो रेडी नहीं है इस चीज के लिए।
उनको पता नहीं है ना, they don't know what is coming.
<laughs> True.
तो जब वो ग्रूमिंग गैंग्स इतनी पावरफुल हो जाएगी स्ट्रीट पे कि आपकी छोटी-छोटी बच्चियों की सिक्योरिटी प्रॉब्लम में आ जाएगी, तो आपको वही करना पड़ेगा जो एंशिएंट भारत ने किया कि छोटी सी बच्ची को दो फैमिली की सिक्योरिटी मिले तो जल्दी से शादी करवा के जितने ज़्यादा मेल बर्थ रेट्स दे पाएंगी वो लड़की, उतना ज़्यादा आप रेडिकलिज्म को स्ट्रीट फाइट क्लैश में कर, काउंटर कर पाएंगे।
हम्म हम्म काउंटर कर पाएंगे।
तो क्योंकि ये क्वेश्चन आता है हमें कि मेल बर्थ का प्रेफरेंस क्यों है, तो लोगों को नहीं पता है ये इन्वेडर्स आने के बाद हुआ है,
हम्म पहले नहीं था। Guys, it's very important,
पहले नहीं था,
very important.
पहले नहीं भी होगा। क्यों नहीं होगा मैं बताता हूं, क्योंकि इकोनॉमी जो थी वो कोर सेक्टर्स की, which is agriculture, textile, entrepreneurship model, manufacturing and all, जिसमें वुमेन का बहुत बड़ा रोल था वो पूरी इकोनॉमी में।
हम्म ठीक, सही बात है,
So Indian women were the richest business tycoons on earth before invaders came in.
Right.
इसको एम्पावरमेंट बोलते हैं, ये वाली नहीं जो अभी चल रही है।
<laughs>
So jobs can not empower even men, how will it empower women?
True.
<laughs>
Ankit ji, ये पूरे Canada का जो हमारा इंसिडेंट हुआ उससे दो बहुत बड़े सवाल आते हैं। ये जो खालिस्तानी मूवमेंट है, क्या हम लोग लेट हैं उसको टैकल करने के लिए? एक ये। दूसरा सवाल ये आता है कि जब जस्टिन ट्रूडो हम पर एलिगेशन लगाते हैं फाइव आई अलायंस के जो सबूत वो सो कॉल बोलते हैं उसके ऊपर, और उसके बाद यूएस उसको सपोर्ट करता है, तो पहला सवाल कि ये खालिस्तानी मूवमेंट के लिए क्या हम लोग लेट हैं, और दूसरा सवाल क्या हम सच में यूएस पर ट्रस्ट कर सकते हैं एज अ कंट्री?
हम्म।
तो आ, मुझे लगता है कि खालिस्तान वाला जो एंगल है हमेशा से इस्तेमाल हुआ है।
हम्म
अगर आप कुछ कुछ साल पीछे चले जाएं, जब रशिया के साथ हमारा एस फोर फोर हंड्रेड डील वाला डिस्कशन चल रहा था, आ, उसी वक्त खालिस्तान रेफरेंडम 2020 करके उन्होंने कैंपेन चलाया।
हम्म यस
और ये जो अभी रिसेंट इंसिडेंट्स हुए हैं उसका स्टार्टिंग पॉइंट भी आ, मुझे लगता है यूएस में हमारी एम्बेसी के ऊपर खालिस्तानी एलिमेंट्स का अटैक और वो सब था।
हम्म
यूके में भी देखा, कुछ ऑस्ट्रेलिया में भी हमने देखा और Canada में भी।
राइट।
तो आ, ये it's like अ ये बढ़ता बढ़ता ही जाएगा क्योंकि ये बैकग्राउंड बन रहा है अल्टीमेटली एनआरआईज को अटैक करने का।
और ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है। ठीक है।
क्योंकि आप देखो किसी भी सोसाइटी में जब फाइनेंशियल क्राइसिस आता है तो स्पेशली मैं तो बताता हूँ कि वेस्ट में वो लोग पाँच ही मिनट में सेक्युलरिज्म को डस्टबिन में फेंक देंगे, तो क्योंकि उनका ओरिजिनल कॉन्सेप्ट वो है ही नहीं।
हम्म <laughs> ट्रू
वो that's a secularism जो ओरिजिनल कॉन्सेप्ट है वो भारतीय सनातन धर्म वाला है, which is coexistence is existence.
true.
ठीक है, तो वो विजडम तो उनको आना नहीं है। तो मुझे लगता है कि खालिस्तान वाला आगे बढ़ेगा, हमारे मंदिर वहाँ पे अटैक होंगे, एनआरआई पर भी अटैक्स होंगे, क्योंकि फाइनेंशियल रीसेट में एक बात समझे कि NRI community is the odd one out.
True.
वो एक ही कम्युनिटी है जिसका फैमिली यूनिट इंटैक्ट है, करियर बढ़िया है, एजुकेशन कंप्लीटेड है, आ, उनका फाइनेंशियल सेंस बनता है उनको लोन देना हाई इंटरेस्ट रेट रिजीम में, और सेविंग्स की लाइफस्टाइल है, it completely opposite बाकी पूरी वर्ग को फ्रीबीज चाहिए, तो हर तरह से वो ऑड वन आउट है।
ट्रू. ट्रू. हम्म
और जब कभी वायलेंस होता है किसी भी वेस्टर्न कंट्री में, तो चाइनीज़ खड़ा रहेगा चाइनीज़ के साथ, मुस्लिम खड़ा रहेगा मुस्लिम के साथ, सिख खड़ा रहेगा सिख के साथ, बट बाकी के भारतीयों के लिए बाजू में खड़ा होगा तो भी गायब हो जाएगा।
हम्म पर अंकित जी, हम यहाँ हिंदुस्तान में तो हिंदू और सिख में कोई डिफरेंस ही नहीं है, ये बाहर ये नैरेटिव क्यों चला चला रहे हैं ये लोग?
देखिए, मैंने बताया आपको कि आपको विक्टिम बनना है तो गवर्नमेंट बेनिफिट्स बने मिलेंगे, तो ये कोई रियल विक्टिम्स है ही नहीं।
सही बात है,
इनफैक्ट यहाँ पंजाब से कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो शादी करके जाते हैं, फिर वहां जाके डिवोर्स कर लेते हैं। It's just a kind of a procedure कि मुझे अगर वो बेनिफिट्स के लिए करना है तो मैं विक्टिम बन जाऊं।
ठीक।
तो ये कोई रियल असाइलम तो कोई भी नहीं है। अगर इतने सारे इलीगल्स सदर्न बॉर्डर से यूएस में आ रहे हैं, these are not victims.
हम्म
ये तो सोची समझी रेगुलेटेड कोलैप्स चल रही है।
राइट।
तो I don't think these are victims.
और जो मेरा दूसरा क्वेश्चन था कि क्या सही में India as a country, Bharat, India नहीं बोलेंगे, Bharat as a country US पे ट्रस्ट कर सकता है क्या?
देखिए, मुझे ये ट्रस्ट बिजनेस तो मुझे ये वर्ड ही समझ नहीं आता डिप्लोमेसी में या फॉरेन रिलेशंस में, क्योंकि ट्रस्ट तो अगर आपको ट्रस्ट करना है मतलब आप आपने उस कंट्री को लेबल कर दिया है कि वो हमेशा ऐसे ही करेगा हमारे बेनिफिट में, और फिर आप सो जाना चाह रहे हो।
ओके, ट्रू,
Basically you are lazy, what that means is you are lazy.
<laughs>
<laughs> तो आ, नहीं, सब कंट्रीज के अपने नेशनल इंटरेस्ट होते हैं, so you don't need to trust. What you need is के एक हेल्दी बाउंड्री आप सब कंट्रीज से बना के चले, जहाँ पे आ, आप बताएंगे कि माइलस्टोन्स हैं, आप हमारे लिए इतना कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम आपके लिए इतना कंप्लीट करेंगे, फिर नेक्स्ट स्टेज आप इतना कंप्लीट करो, then we complete this much.
super,
तो milestones, it's a give and take and milestones based.
it's an give and take. Okay,
तो जब तक एक माइलस्टोन अचीव नहीं होता तो uh, फिर आप आपका बार्गेनिंग का पॉइंट्स हमारे पास लेके नहीं आएंगे जब तक वो माइलस्टोन अचीव नहीं होता। ठीक है, तो आप पाएंगे कि जब भी बायलैटरल समिट्स होती है तो आप पाएंगे उसमें लिखा हुआ कि reviewing what was agreed upon, right, in the last summit.
true,
तो ये वही है कि आपने जो अग्री किया था वो कितना अचीव हो पाया, तो फिर हम आगे की कुछ बात करेंगे, राइट।
hmm, बहुत बहुत सही बात
ट्रस्ट वाला तो कोई मतलब कोई, और वेस्ट को तो वैसे भी कोई क्यों करेगा ट्रस्ट, मतलब <laughs> इनफैक्ट you know Jaishankar जी का एक इंटरव्यू था, उसमें वो बता रहे थे, वो रिपोर्टर पूछ रहा था उन्हें कि आपने हमें यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट में सपोर्ट नहीं किया, so why should Europe trust you.
है। <laughs> हम्म hmm
तो उन्होंने रिप्लाई किया कि आपका जो हिस्ट्री रहा है उस हिसाब से तो आपके ऊपर किसी भी चीज के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते।
very true, very true,
<laughs> So this is laziness किसी भी कंट्री के साथ, चाहे रशिया हो, इसराइल हो, चाइना हो, कोई भी कंट्री के साथ, why should we trust.
true true. अभी लास्ट में हम एक अभी जो एक रीसेंट डेवलपमेंट हो रहे हैं उस पर बात करेंगे। There is one theory called strings of pearl, जिस थियरी के अंतर्गत लोग मानते हैं कि चाइना India के आजू बाजू जितने भी छोटे मोटे कंट्रीज टापू हैं उस पर कंट्रोल ले रहा है कि फ्यूचर में अगर कुछ होता है India के साथ तो they can control India. और उसके ही अंतर्गत अभी दो रीसेंट डेवलपमेंट है जिस पर मैं आपकी राय जानना चाहूंगा। पहला, Maldives में प्रो चाइनीज प्राइम मिनिस्टर आए हैं अभी, और दूसरा अभी दो तीन दिन पहले ही श्रीलंका ने चाइनीज एक स्पाई शिप को एंटर होने दिया है श्रीलंकन कोस्टल्स में।
तो इससे India को डरना चाहिए या नहीं डरना चाहिए? क्या, किस तरह से हमें इसको लेना चाहिए?
देखिए, String of Pearls, फिर डायमंड नेकलेस, ऐसे सब, it's these are ऐसा सब कुछ है।
<laughs>
आ, मतलब एकेडमिकली ये सब टर्मिनोलॉजी बनती है एक्सप्लेन करने के लिए लोगों को। तो I don't believe in this. ये, ये कोई uh, 2000 3000 साल पुराना सिविलाइजेशन नहीं है हमारा कि कोई String of Pearls पहना के हमको गला घोट देगा। It's not possible.
True.
ठीक है, तो कोई अगर सपने देख रहा है ऐसे तो भूल जाएं, that's not possible. तो uh, एक बात समझें कि uh, पूरा जो टेक ओवर हुआ था वेस्टर्न कॉलोनियल पीरियड में भारत और चाइना का, वो बहुत क्लियर है कि पोर्ट सिटीज पर ही सारी अटेम्प्ट्स हुई थी।
हम्म राइट हम्म
तो जो भी आइलैंड कंट्रीज हैं भारतीय महासागर में, वहीं से आइलैंड कंट्रीज के ऊपर कंट्रोल हुआ, फिर पोर्ट्स पे कंट्रोल हुआ, पोर्ट सिटीज पे, और फिर they slowly subdued India and China.
हम्म हम्म
तो बहुत क्लियर है कि ग्लोबल इकोनॉमिक्स का जो पिवट है is Indian ocean.
हम्म Okay
ठीक है, 90% of the raw materials, resources, oil, fuel, natural gas, everything transported, raw materials transported through the Indian Ocean. Uh, तो इतने अभी जो भारत और चाइना जो है, we never have had a full fledged war, but अगर तो उस प्रकार का इकोनॉमिक्स में वापस हमें रेलेवेंस चाहिए जो हम बताते हैं 400 साल का रिवर्सल, ठीक, तो बहुत क्लियर है कि इंडियन ओशन पे जिसका सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस होगा उसको ज़्यादा ट्रेड बेनिफिट्स मिलेंगे।
हम्म हम्म हम्म
ठीक, तो उसी के चलते क्योंकि हमारे पास ब्लू वाटर नेवी नहीं है, तो green paper control is what we are trying.
Right
तो अदानी पोर्ट्स के जो आप प्रोजेक्ट्स देखते हैं, तो बेसिकली India एंड चाइना एक दूसरे को एनसर्कल कर रहे हैं इंडियन ओशन में, just as Europeans did so many years back.
हम्म right
तो it is same repetition of the cycle, लेकिन प्लेयर्स अब अलग हैं। ठीक है, तो uh, उन्होंने हम्बनटोटा लिया श्रीलंका में, दे टुक ग्वादर, हमने चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट किया ईरान के साथ, uh, बिल्कुल वैसे कोलंबो का टर्मिनल प्रोजेक्ट मिला है। उसके बाद बांग्लादेश और म्यांमार के पोर्ट्स के ऊपर सितवे पोर्ट है। तो ये सारा एनसर्कलिंग चल रहा है with in the Indian Ocean, क्योंकि ये सारे ट्रेड रूट्स हैं सप्लाईज के।
right राइट
तो this is what is going on. तो अल्टीमेट अगर कभी कुछ वॉर होना है तो that is the main battlefield, the Indian Ocean.
right
हमेशा से वही बैटलफील्ड थी, ठीक, तो वही होगी।
<laughs>
तो जब भी होना है वहीं पे होगा।
और जो अभी रिसेंट का आपने बताया Maldives में चेंज ऑफ लीडरशिप बताया, तो हमें यहाँ पे दो चीज़ समझनी है कि ऑब्वियसली लीडरशिप चेंज हुई है and the person is very vocal about हमारा जो मिलिट्री प्रेजेंस है थोड़ा बहुत Maldives में, बट uh, मेरी ओवरऑल समझ ये है कि Maldives को एक्सपीरियंस हो चुका है चाइनीज डेट ट्रैप का।
यस yes yes. hmm
मुझे नहीं लगता वो राउंड टू में जाना चाहेंगे क्योंकि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस उन्हें हो चुका है।
right
और दर्शकों को शायद ना पता हो क्योंकि बहुत सारा चाइनीज ब्लैंक चेक वाला डिप्लोमेसी जो चला ये डेट ट्रैप के लिए, जहाँ पे हम मानते हैं कि this is our sphere of influence.
right
तो मुझे लगता है कि पाँच साल पहले भारतीय लोगों को Maldives क्या है पता ही नहीं था, ठीक है। तो वो जो एक पूरा उसको टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाया गया वो इस तरह से नेचुरली इमेज खड़ी की गई कि भारतीय नेचुरली वहाँ पे टूर टूर के लिए जाएं और धीरे धीरे उसको चाइनीज डेट ट्रैप से हमने बचाया है।
hmm
तो लोगों को शायद उनको लग रहा है कि वो खुद से Maldives जा रहे हैं couples लोगों, जी बिल्कुल।
it's true, it's true. पांच साल से ही ये क्रेज है।
तो it's a part of strategy कि डायरेक्ट कैश हम नहीं दे सकते, but this is what we can do, we can help empower you, आपको कोई फ्री बीज नहीं मिलेगा, राइट।
ट्रू,
तो Maldives को चाइनीज डेट ट्रैप में से उभरने के लिए आ, हमारे टूरिज्म का बहुत बड़ा हाथ है और इसके पीछे गवर्नमेंट जितनी जिसकी भी ये स्ट्रैटेजी रही हो, बहुत बहुत धन्यवाद।
सही,
आ, क्योंकि बहुत आप जानते हैं geopolitics जिस तरह से दिल्ली में चलता है बहुत पावरफुल है।
ट्रू
तो I don't think Maldives वापस round two of debt trap में जाना चाहेगा क्योंकि इस बार कोई नहीं बचाएगा उन्हें। आ, दूसरा आपने बात किया श्रीलंका का, तो देखें आप एक बात लॉन्ग टर्म समझ लें कि श्रीलंका में दो फैक्शन है, जो एक जो फैक्शन है which is बहुत क्लियर कि भारत के साथ अलाइन होना है because that is destiny and that is what is truth, ठीक है, उसका कोई काउंटर ही नहीं है। आ, दूसरा आपको ये समझना है कि आ, कुछ फैक्शंस होते हैं जो नहीं चाहते कि इस लेवल का डिपेंडेंस हो जाए भारत के ऊपर, ठीक, तो उनके बजट्स में कटौती आती है, ठीक है।
ट्रू,
तो से फॉर एग्जांपल अगर भारत सिक्योरिटी देखेगा श्रीलंका की, सिक्योरिटी का एक बड़ा एवेन्यू, तो उनके डिफेंस बजट में कट आएगा।
और वो अपनी इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। That is what our proposition is. But जिनको पेमेंट्स आ रही है उनको लगेगा कि हमारा बजट कट रहा है,
नौकरियां चली जाएंगी कुछ लोगों की। <laughs>
हो सकता है। तो those people entertain Chinese spy ship वहां पे डॉक हो, ठीक है।
राइट। तो लास्ट में हर बार की तरह अंकित जी हमारा सवाल फिर से वही है कि आपका अभी नया प्रेडिक्शन क्या है, क्या होने वाला है?
देखिए, मुझे जो लग रहा है कि सऊदी अरेबिया का जो इंटरनल डी रेडिकलाइजेशन प्रोसेस है वो अब स्पीड अप करना चाहिए after this Israel chapter closes.
Okay. हम्म
और उसके अंदर आप जानते ही हैं कि uh, कैसे उनको क्लरिक्स का जो कम्युनिटी की रूटीन में जो रोल है उसको कैसे कम करना है।
हम्म Right.
That is what the process is. मुझे लगता है मुश्किल है, बिगिन होगा।
पर ये मुश्किल है, ये मुश्किल है।
और I think uh, सबसे पहला जो डी रेडिकलाइजेशन, अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो एग्जैक्टली शायद उसको आप डी रेडिकलाइजेशन नहीं कहेंगे, बट अकबर के टाइम पे ही ट्राइड डूइंग दीन इलाही काइंड ऑफ अ थिंग, जहाँ पे उन्होंने क्लैरिक्स को ये समझाया कि मैं सारे रिलीजन में से कुछ अच्छे अच्छे पॉइंट्स इकट्ठा करके I am trying to build something.
ट्रू।
तो क्लैरिक्स ने अकबर को तो फेल कर दिया। <laughs>
मैं मैंने इसीलिए बोला ना कि मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
हाँ, so Akbar was trying that कि अलग तरह से कैसे समझाएं इनको कि how to de radicalise, but clerics ने नहीं होने दिया।
hmm हम्म
तो that that was the starting point कि डी रेडिकलाइजेशन का किसी को अगर थॉट आया हो तो Akbar was the first one. पर I am not denying कि उसका बाकी का पीछे का जो भी रोल था और आगे का भी जो रोल था, I am not denying कि uh, कुछ वायलेंस जो हुई है even in under his regime, I am not denying that, but he tried to think on that lines कि मैं दीन इलाही करके कुछ कुक करता हूँ and let me try.
तो MBBS can even try something bigger for his country.
Well, he will, he doesn't have an option. जो मैंने बताया कि अगर अगर वो कॉरिडोर सक्सेसफुल होना है और सऊदी अरेबिया को अपनी इकोनॉमी डाइवर्सिफाई करनी है, और आप देख रहे हैं कि कैसे सारे स्पोर्ट्स क्लब्स और सऊदी और यूएई परचेज कर रहे हैं, और कतर भी है उस कंपटीशन में साथ में, तो सबको डाइवर्सिफाई करनी है अपनी इकोनॉमी।
True ट्रू.
तो ना सिर्फ ये, आपने देखा 2021 से बहुत सारे ज्यूइश रब्बी जो हैं वो रियाद में लैंड होना शुरू हो गए थे।
Hmm
तो प्रोसेस तो चल रहा है। After this Israel chapter closes, next clean up is within Saudi Arabia and it is going to be painful.
super. Thank you Ankit ji एक बार फिर से आने के लिए, और हमारे दर्शक आपको हर बार बहुत पसंद करते हैं।
जी,
Thank you.
जय हिंद।
जय भारत।